हेलो फ्रेंड, निटिंग डिज़ाइन में ये देखिए प्यारा सा Multicolour Design, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी हमारी डिज़ाइन है। कोई भी बिगनर्स भी इसे बहुत ही आसानी से बना सकता है और इसे आप किसी भी sweater में, jacket पे, cardigan पे बनाइए, बेबी कैप पे बनाइए, बेबी ब्लैंकेट, कहीं भी डिज़ाइन इसको बना सकते हैं। और ये थोड़े-थोड़े बचे हुए ऊन का बहुत ही अच्छा यूज़ हुआ है। तो आइए इस डिज़ाइन को हम बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें एट एट के मल्टीपल फंदे चाहिए और प्लस वन कर दें तो ये डिज़ाइन हमारी सेट हो जाएगी। और यहाँ पे मैंने एट के मल्टीपल forty plus one, forty one फंदों में मैं ये डिज़ाइन आपको बनाकर दिखाती हूँ। तो आइए देखते हैं इसकी फर्स्ट रो। और इसमें देखिए सबसे पहले हमारा वाइट आएगा, वन टू थ्री फंदे हमारे ये वाइट के हो गए। अब यहाँ पे हमारा दूसरा कलर आएगा और यहाँ पे मैंने ये रेड कलर लिया है, ये वन टू थ्री फंदे red, one two three four five फंदे हमारे वाइट के। अब हम थ्री फंदे रेड फाइव वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर बना के दिखाते हैं, ये वन टू थ्री फंदे red, one two three four five हमारे वाइट के, फिर थ्री फंदे रेड। तो इस तरह से थ्री फंदे रेड और फाइव वाइट हमारी पूरी रो बनेगी। और देखिए जब इन्हीं फंदों को रिपीट करते आएंगे तो रो के लास्ट में भी थ्री फंदे ही हमारे वाइट कलर से रहेंगे। ये हमारी रो नंबर टू है जिसमें वन टू फंदे वाइट और अब रेड कलर से one two three four five फंदे रेड, वन टू थ्री हमारे वाइट से। तो स्टार्टिंग में सिर्फ दो फंदे वाइट के रहेंगे, उसके बाद फाइव फंदे रेड थ्री वाइट हम पूरी रो में बार बार बनाएंगे। तो ये रेड के दोनों साइड के एक एक वाइट फंदे ही हमारे रेड के हो रहे हैं। ये देखिए, ये one two three four five हमारे रेड से, वन टू थ्री फंदे वाइट, फिर फाइव रेड, ये one two three four five और थ्री हमारे वाइट से। तो इस तरह से ये आप ये पूरी रो हमारी बनेगी। और ये देखिए इन्हीं फंदों को रिपीट करते आएंगे तो लास्ट में टू फंदे हमारे वाइट कलर से रहेंगे। और ये देखिए रो नंबर थ्री, इसमें हम सारे फंदों को रेड कलर से ही बनाएंगे। जो वाइट फंदे हैं वो भी रेड होंगे और जो रेड फंदे हैं उन्हें भी हमें रेड कलर से ही बनना है।
और इसके साथ ही हमें वाइट फंदों को थोड़ी थोड़ी दूर पे इस तरह से अपने साथ फंसाते हुए लेकर चलना है। तो ये पूरी रो अब हमारी, ये देखिए रेड से ही बनेगी और इस तरह से फंसा देंगे। तो पूरी रो बना करके फिर दिखाते हैं। ये देखिए रो थ्री मैंने पूरी रेड कलर से बना लिया है। और देखिए अब हम रो फोर पे हैं, जिसमें सबसे पहले वन टू फंदे white, one two three four five फंदे रेड, अब वाइट कलर से वन टू थ्री हमारे वाइट से। तो स्टार्टिंग में सिर्फ दो फंदे हमारे वाइट के हैं, उसके बाद हम फाइव फंदे रेड और थ्री वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। ये one two three four five हमारे रेड से, वन टू थ्री फंदे white, one two three four five red, one two three फंदे वाइट। तो इस तरह से अब ये पूरी रो हमारी बनेगी। और ये देखिए इस बार भी लास्ट में टू फंदे ही हमारे वाइट कलर से रहेंगे। और देखिए अब हम रो फाइव पे हैं, जो रो नंबर वन की तरह ही बनेगी। ये वन टू थ्री फंदे वाइट, वन टू थ्री हमारे रेड से, वन टू थ्री फोर फाइव फंदे वाइट के। तो स्टार्टिंग में सिर्फ थ्री फंदे वाइट के रहेंगे, उसके बाद हम थ्री फंदे रेड फाइव वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये वन टू थ्री हमारे वाइट, सॉरी ये थ्री फंदे रेड के हो गए, one two three four five फंदे वाइट, फिर वन टू थ्री रेड। तो इस तरह से हम three red five white three red five white पूरी रो में बनाएंगे। ये देखिए ये हमारी रो नंबर सिक्स है। इसमें अब हमारा यहाँ पे दूसरा कलर आएगा। तो यहाँ पे मैंने ब्लू कलर ले लिया है। ये वन टू, ये टू फंदे हमारे ब्लू के बाद अब वाइट आ जाएगा। One two three four five फंदे वाइट के, वन टू थ्री हमारे ब्लू से। तो स्टार्टिंग में सिर्फ दो फंदे हमारे ब्लू के हैं, उसके बाद फाइव फंदे वाइट थ्री ब्लू हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। एक बार और रिपीट करके दिखाते हैं।
ये one, two, three, four, five हमारे वाइट से, वन, टू, थ्री फंदे ब्लू, फिर one, two, three, four, five white और थ्री फंदे ब्लू। इस तरह से अब ये पूरी रो हमारी बनेगी। ये देखिए ये देखिए रो सेवन में सबसे पहले ब्लू कलर से वन, टू, थ्री फंदे ब्लू के, वन, टू, थ्री हमारे वाइट से हो गए। अब फिर ब्लू कलर से वन, टू, थ्री, फोर और एक फाइव। तो स्टार्टिंग में थ्री फंदे हमारे ब्लू के रहेंगे, उसके बाद थ्री फंदे वाइट, फाइव फंदे ब्लू हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। तो एक बार और रिपीट करते हैं। ये वन, टू, थ्री हमारे वाइट से, one, two, three, four, five फंदे ब्लू। तो इन्हीं फंदों को रिपीट करते हुए इस पूरी रो को हमें बनाना है। ये देखिए, जब इन्हीं फंदों को रिपीट करते आएंगे तो लास्ट में हमारे थ्री फंदे ही ब्लू कलर से रहेंगे। और ये देखिए रो नंबर एट, इसमें सारे फंदों को हम ब्लू कलर से ही बनाएंगे। जो हमारे वाइट फंदे हैं वो भी अब हमारे ब्लू कलर से ही बनेंगे और इसके साथ ही हम इस वाइट फंदे को अपने साथ थोड़ी थोड़ी दूर पे फंसाते चलेंगे। तो ये देखिए पूरी रो हमारी ये ब्लू कलर से ही बन रही है। ये वाइट को मैंने थोड़ी दूर पे फंसा लिया, तो पूरी रो ब्लू कलर से बना करके और फिर हम आपको दिखाते हैं। अब हम रो नंबर नाइन पे आ गए हैं, जो रो सेवन की तरह ही बनेगी। और इसमें भी सबसे पहले ये वन, टू, थ्री फंदे ब्लू से रहेंगे, वन, टू, थ्री हमारे वाइट। अब ब्लू कलर से one, two, three, four, five फंदे ब्लू और थ्री फंदे हमारे वाइट से बनेंगे। फिर फाइव फंदे ब्लू के, वन, टू, थ्री, फोर और एक फाइव। तो स्टार्टिंग में देखिए थ्री फंदे हमारे ब्लू के हैं, उसके बाद three white, five blue, three white, five blue पूरी रो बनेगी। और जब रो की लास्ट में आएंगे तो यहाँ भी हमारे थ्री फंदे ही ब्लू कलर से रहेंगे। ये देखिए रो टेन में सबसे पहले वन, टू फंदे ब्लू, अब हमारा वाइट कलर आएगा। One, two, three, four, five हमारे वाइट से, वन, टू, थ्री फंदे blue, one, two, three, four, five white, वन, टू, थ्री हमारे ब्लू से। तो देखिए स्टार्टिंग में सिर्फ दो फंदे हमारे ब्लू के थे, उसके बाद फाइव फंदे white, three blue, five white, three blue, पूरी रो हमारी बनेगी। ये देखिए रो टेन तक हमारी ये एक डिज़ाइन बन गई और इसके बाद रो वन से लेकर रो नंबर टेन तक की डिज़ाइन को हम कलर को चेंज करते हुए जब बनाएंगे तो ये देखिए हमारी डिज़ाइन इस तरह से बन के आएगी। ये देखिए इसी टेन रो की डिज़ाइन को जब मैंने बार बार रिपीट किया है तो कितनी खूबसूरत मल्टी कलर हमारी डिज़ाइन बन के आई है। और इसी डिज़ाइन को आप सिर्फ दो रंगों से भी बना सकते हैं। बेस कलर वाइट करिए, जैसे रेड बनाना है तो हर बार रेड कलर लगाइए। आप अपने हिसाब से मल्टी कलर बनाइए या दो कलर से बनाइए, बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन। मेरा ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.